आज हम बनाने वाले हैं बची हुई रोटी से एकदम बढ़िया सा नाश्ता, जो कि कई बार घर में एक आध रोटी बच जाती हो ना तो आप उससे ये वाला टेस्टी सा नाश्ता बना के देखिए, आपको मज़ा आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ना दो मीडियम साइज़ के आलू को, उबले हुए आलू को कद्दूकस कर लिया है। कद्दूकस ही करना है, फोड़ना वगैरह बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर अपने मनपसंद के आप वेजेस डाल सकते हैं, लेकिन जो मैंने वेजेस डाली हैं वो है बारीक कटा हुआ प्याज, एक से दो हरी मिर्चें और हरी शिमला मिर्च और लाल शिमला मिर्च। आपके पास जो भी घर में हो आप वो सब्जियाँ इसमें ऐड कर सकते हैं। बिना सब्जियों के भी बना सकते हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो सब्जियाँ ज़रूर से ज़रूर ऐड करें। थोड़ा सा डालेंगे हम स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ा सा डालेंगे हल्दी पाउडर, हल थोड़ा सा मिर्च का पाउडर और हल्का सा चाट मसाला। अगर आप इसमें गरम मसाला डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, मैंने इस बार नहीं डाला है। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और बढ़िया से सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे। यहाँ पर मैंने सिंपल तरीके से बनाया है। अगर आप और अच्छा चटपटा खाते हो तो गरम मसाला, नींबू का रस और अच्छे से वेजेस डाल सकते हैं। टोटल अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें कम या ज़्यादा चीज़ें आप कर सकते हैं। हाँ, रोटी वेस्ट आ जाए उसके लिए मैंने ये बढ़िया सी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। वैसे तो रोटियाँ बच जाती हैं तो कई बार हम किसी ज़रूरतमंद को दे देते हैं या फिर कोई परांठा वगैरह बना लेते हैं, है ना। लेकिन अगर आपने एक बार ये वाला नाश्ता बना के देखा ना तो आपको मज़ा आ जाएगा। मसाला हमारा मिक्स हो गया है। एक साइड में मैंने एक कप बेसन लिया है। बेसन में बेसिक से मसाले डालेंगे, नमक, हल्दी और हल्की सी मिर्च का पाउडर। ठीक है, सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स करेंगे और अजवाइन डालना बिल्कुल ना भूलें, पेट के लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया रहती है अजवाइन। थोड़ा सा पानी लेते हुए सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके एक बैटर बना करके तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हमको जो बैटर चाहिए वो एकदम गाढ़ा वाला बैटर चाहिए, बिल्कुल भी पतला नहीं रहना चाहिए आपका बैटर। तो एक कप पानी अभी मैं यूज़ कर रही हूँ, देखते हैं कितना पानी इसमें लगता है कितना नहीं लगता है। तो ऑलमोस्ट जो है मैं हल्का फुल्का पानी और डाल रही हूँ। तो यहाँ पर मेरे एक कप में से थोड़ा सा पानी लगभग बच गया है। ये देखिए इतना ही, दो से तीन चम्मच पानी बचा है, बस इतना ही पानी मेरा लगा है। लास्ट में धनिया की पत्ती डाल देंगे बेसन में और बढ़िया से मिक्स करेंगे। बैटर भी हमारा रेडी हो गया है और बैटर आप देख सकते हैं एकदम कोटिंग वाला बैटर है हमारा। ये देखिए जब हम स्पून को कोट करेंगे ना पीछे से तो बढ़िया सी कोटिंग हो जाएगी। और ये रही मेरी बची हुई रोटियां। तो वैसे तो ज़रूरतमंद को आप दे सकते हैं, लेकिन घर में अगर आप नाश्ता बनाएंगे तो इसका अच्छे से यूज़ हो सकेगा। तो अब हम क्या करेंगे ना, इन रोटियों को बढ़िया से <coughs> सॉरी एक एक लेंगे और जो मसाला है आलू वाला इस पर बढ़िया से फैला देंगे। ये देखिए इस तरीके से इवनली फैलाना है, चारों तरफ फैलाना है। ये नहीं कहीं पे आपने कम ज़्यादा कर दिया तो नाश्ता टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। ये देखिए मैंने अच्छी सी मोटी सी लेयर लगा दी है रोटी पे और ये कितनी अच्छी दिख रही है, लग रही है ना कितनी बड़ी। अब आप यहाँ पर एक कुक, कुकी कटर लेंगे, आप कोई भी कटोरी ले सकते हैं शार्प वाली, जिससे आपकी जो रोटी में इस तरीके से कट लग जाए। ये देखिए इसको हम एक रोटी में से मेरे चार पीसेस निकले हैं और इसको मैं बढ़िया से कट करके निकाल लूँगी। ये देखिए इस तरीके से लग रहा है ना कितना क्यूट सा छोटा सा स्नैक, तो बहुत ही मज़े का लगेगा। चलिए चलते हैं सीधा इसको बनाने के लिए। मैंने इसी तरीके से सारे बना करके तैयार कर लिए हैं। अब हमने जो बेसन का बैटर बनाया था ना, एक एक उठाएंगे, इस तरीके से डिप करेंगे बढ़िया से, एक्स्ट्रा बैटर इसी में छोड़ेंगे और जो उठाते हैं सीधा गरम गरम तेल में हम इसको डाल देंगे। तेल हमारे यहाँ पर अच्छा खासा गर्म होना चाहिए और गर्म होने के बाद फिर आप इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई कर सकते हैं। जितना एक बार में आ जाए आप उतना ही यहाँ पर डालिए और डालते ही ये बहुत ही अच्छा कलर लेने लग जाएंगे। बहुत ही टाइम नहीं लगेगा इसको फ्राई होने में। डालने के बाद दो से तीन सेकंड में रुकी हूँ, अदरवाइज़ ये फ्लिप करना मैंने स्टार्ट कर दिए हैं। ये बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं, तो अलटते पलटते अच्छा सा कलर आने तक, अच्छा सा क्रिस्पी हो जाने तक बढ़िया से इन्हें फ्राई कर लीजिए। ये देखिए लग रहा है ना कितना बढ़िया। आप इसको डबल फ्राई भी कर सकते हैं, मतलब कि थोड़ा अगर <coughs> सॉरी थोड़ा अगर इस अभी फ्राई कर लिया और जब कोई खाने के लिए बैठे हैं तो इसको डबल फ्राई करेंगे तो ये सुपर डबल क्रंची बन करके तैयार होंगे। तो एक बैच मेरा यहाँ पर फ्राई होकर के बढ़िया से तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना प्रिटी लग रहा है, कितना अच्छा लग रहा है। नेक्स्ट बैच आप जब भी डालें हल्का सा तेल को और गर्म हो जाने दीजिए, क्योंकि तेल का टेम्परेचर थोड़ा डाउन हो जाता है। ऐसा ना हो कि आपने उसी ठंडे तेल में डाल दिया हो। नेक्स्ट बैच भी इसी तरीके से हम अलटते पलटते बढ़िया से क्रिस्पी कलर आने तक फ्राई कर लेंगे और ये बहुत ही अच्छा और टेस्टी नाश्ता बनकर के तैयार है। ये मैं आपको बार-बार इसलिए बता रही हूँ ताकि आप ज़रूर से ज़रूर इसे ट्राई करें। और गाइज़ अगर मेरी वीडियो आप यहाँ तक आ ही चुके हैं देखते देखते तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो। नहीं पसंद आ रही हो तो कोई बात नहीं, आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन कर ज़रूर दीजिएगा कीजिएगा ताकि मुझे पता चल सके कि मेरी वीडियो आपको कैसी लग रही है। चलिए देखते ही देखते नेक्स्ट बैच भी हमारा यहाँ पर बढ़िया से फ्राई हो चुका है। करते हैं बढ़िया सी plating. And look at this, oh my god, आज का नाश्ते तो मज़ा ही आ जाएगा। आप इसे हरी चटनी, लाल चटनी, जिस भी चीज़ के साथ खाना चाहते हैं खाइए, लेकिन एक बार इसे बना करके ज़रूर देखिए। जब अगर आपने इसको एक बार ट्राई कर लिया ना तो आप रोटी बना करके इसके, इसको बनाना पसंद करेंगे, इतना आपको ये पसंद आएगा ये नाश्ता। एक तो सिंपल है, कुछ इसमें तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है, मसाले भी बेसिक से डालेंगे तो है ना कितनी अच्छी और बढ़िया बात। तो चलिए कौन-कौन इसे अपने घर में ट्राई करने वाला है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलूंगी अगली बार एक नई रेसिपी के साथ, जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, take care and bye bye guys. Thank you for watching this video.